हेलो दोस्तों, तो आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगी और आप सबकी गर्भावस्था की जर्नी भी बहुत अच्छी चल रही होगी, हेल्दी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपसे लक्षणों के तौर पर अपने कुछ EXPERIENCE को शेयर करना चाहती हूँ और इसमें कुछ ऐसे symptoms मैं बताऊंगी जो कि मेरी गर्भावस्था में मेरे साथ रहे हैं, मुझे ऐसे symptoms आए हैं और आ, मुझे baby boy डिलीवर हुआ है। तो बस वही EXPERIENCE मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। तो चलिए जानते हैं हम सबसे पहले लक्षण के बारे में। तो देखिए, जब pregnancy रुकती है तो pregnancy रुकने के एक हफ्ते से लेकर 15-20 दिन तक एक वाइट डिस्चार्ज होता है महिला को, गर्भवती महिला को, जो कि वाइट कलर का या फिर हल्का पिंक भी हो सकता है। तो अक्सर महिलाएं घबरा भी जाती हैं कि ये डिस्चार्ज pregnancy में पता नहीं होना चाहिए या फिर नहीं, लेकिन ये बिल्कुल नॉर्मल होता है, जो कि pregnancy के धीरे धीरे मैच्योर होने के साथ साथ ये डिस्चार्ज बंद होने लगते हैं। लेकिन शुरुआत में जब हार्मोन्स कुछ बढ़ने लगते हैं pregnancy वाले, तो उसके परिणाम स्वरूप ये डिस्चार्ज होता है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है और ये साइन होता है पेट में baby boy होने का। तो दूसरा सिम्टम होता है वॉमिटिंग। आप सबको पता होगा कि pregnancy में वॉमिटिंग एक बहुत ही कॉमन साइन, मतलब कॉमन pregnancy का लक्षण होता है। लेकिन मैंने ऐसा EXPERIENCE किया है कि जब बेटा होता है गर्भ में तो वॉमिटिंग फील होती है, लेकिन होती नहीं है। तो आइए जानते हैं हम तीसरे लक्षण के बारे में। तीसरा जो बहुत ही मुख्य लक्षण आ, होता है baby boy होने का, जो मेरे साथ भी हुआ है, जो गर्भवती महिला के ब्रेस्ट का कलर होता है, जो निपल्स का कलर होता है, वो बिल्कुल ही डार्क हो जाता है, ब्लैक हो जाता है, और जो कि हार्मोनल चेंजेस की वजह से होता है। इससे महिला को घबराना नहीं चाहिए, ये बहुत ही सिंपल सा चेंज होता है और एक बहुत बड़ा सिम्टम होता है गर्भ में बेटा होने का। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम चौथे सिम्टम के बारे में जान लेते हैं। तो चौथा बड़ा सिम्टम होता है कमर में दर्द होना। ऐसा अक्सर देखा गया है और मुझे भी गर्भावस्था में ऐसा हुआ था। <clears throat> जब चौथा महीना शुरू हुआ, चौथे या पाँचवें महीने से मुझे कमर में बहुत ज़्यादा दर्द होता था और मैं ज़्यादा देर तक खड़े होकर काम किचन में नहीं कर पाती थी। तो ऐसा होता इसलिए है क्योंकि यूट्रस का साइज़ धीरे धीरे बढ़ने लगता है, तो जिसके दबाव की वजह से कमर में दर्द होता है और ये baby boy होने का भी साइन होता है। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं पांचवें बहुत सटीक लक्षण के बारे में।
जो कि आपकी स्किन से रिलेटेड होता है। गर्भावस्था में अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोई हो गई है, चिकनी हो गई है, कलर बहुत ज़्यादा गोरा हो गया है, तो ये सिम्टम होता है गर्भ में लड़की होने का। लेकिन अगर आपका रंग काला हो गया है, आपको खासकर डार्क सर्किल हो गए हैं, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा हो गया, तो ये baby boy होने का लक्षण होता है। तो ये मेरे कुछ खास लक्षण थे मेरी गर्भावस्था से जुड़े हुए, और मुझे बेटा ही हुआ था जो मैंने आपसे साझा किया है। I hope कि आपको भी कुछ ऐसे symptoms दिखाई देंगे। वैसे बेटा और बेटी कुछ भी हो, माँ के लिए तो दोनों ही बहुत लविंग होते हैं, इसलिए सबसे ज़रूरी होती है कि आपकी प्रेगनेंसी अच्छी तरह से पूरी हो जाए और आपको बेबी अच्छे से डिलीवर हो। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।